जैसे हम कभी पिक्चर देखते हैं तो पिक्चर में क्या होता है, जो पर्दा होता है उस पर रील चल रही होती है, है ना? उस पर जो चल रहा होता है हम उससे अपने आप को कितना कनेक्ट कर लेते हैं। वो मर गया तो ऐसा लगता है वो मर ही गया, समझ में आ रहा है? किसी ने किसी को मार दिया तो ऐसा लगता है उसने उसको वास्तव में मार ही दिया। हम अपने आप को कितना कनेक्ट कर लेते हैं किसी भी सामने वाले दृश्य से, जबकि हमें पता है कि ये सिर्फ पर्दे पर एक परछाई आ रही है, ये हम जानते हैं, लेकिन फिर भी हम उस परछाई में इतना ज्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं कि हम उसमें अपने आप को बिल्कुल इन्वॉल्व कर लेते हैं। जैसे वहाँ कुछ हो रहा है तो यहाँ भी हो रहा है, वो रो रहा है तो हम भी रो रहे हैं, वो हंस रहा है तो हम भी हंस रहे हैं, वो भाग रहा है तो हम भी भाग रहे होते हैं, वो किसी चीज को पकड़ना चाह रहा है तो उसको पता नहीं है, हमको पता है कि वो चीज वहाँ है, तो हमें ऐसा लगता है कि हम ही उसको जाके बता दें कि वो चीज वहाँ है। होता है नहीं होता है? फिल्में तो सब देखते हैं ना, है? और जब पूरी फिल्म हो जाती है, लास्ट में जब लिखा हुआ आता है द एंड, उसके बाद में जब आप पर्दा देखते हैं तो उस पर्दे पर कुछ भी दिखाई नहीं देता, सब कुछ चला गया। अब आप वहाँ बैठ करके देखने की कोशिश करें, जब वास्तव में बैठने का टाइम होता है तब आप वहाँ से उठ के भागते हैं। क्या समझ में आ रहा है? अब आप वहाँ बैठ करके देखें कि ये क्या हुआ, ये पर्दा तो ब्लैंक है, इसके ऊपर केवल फोकस आ रहा था पीछे किसी रील के थ्रू, और इसके ऊपर ये केवल शैडो थी, और वो शैडो थी सब कुछ, और कुछ नहीं था, रियलिटी तो कुछ थी नहीं। वो शैडो की तरह हमारे सामने आया, इतना मुझको अफेक्टेड किया और फिर सब कुछ चला गया, और मैं अभी भी उसी भाव में जी रहा हूँ, उसके साथ क्या हुआ, उसके साथ क्या हुआ, कि वो रो रहा है कि हंस रहा है, कि उसका ये चला गया, कि उसकी वो चली गई, अभी भी मैं उसी भाव में जी रहा हूँ, जबकि वो सब क्या है? परछाई। वो सब क्या थी? छाया। और छाया कभी भी रियल नहीं होती, रियल तो कुछ और होता है। ठीक यही स्थिति हमारी दुनिया में होती है। ये सब दुनिया में जो हमें दिखाई दे रहा है, ये कंपनियाँ, ये मल्टीनेशनल कंपनियाँ, ये जॉब, ये पैकेज, ये इतने बच्चे, ये सब डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब एक इसी तरीके की फिल्म है। और ये फिल्म भी आपको फिल्म तब लगेगी जब आप इस तरीके का मेडिटेशन करके अपने आप को अपनी रियलिटी से जोड़ेंगे, तो आपको लगेगा कि ये सब क्या है, ये सब शैडो की तरह है, आज है कल नहीं है।
कोई किसी भी चीज का कुछ भी भरोसा नहीं है। आज दिख रहा है, कल वो चीज नहीं दिखती है। जो कुछ भी यहाँ है, यहाँ कोई भी चीज, न कोई भवन, न कोई दुनिया की कोई मॉल, न कोई थिएटर, न कोई व्यक्ति, हमेशा ऑलवेज प्रेजेंट रहने वाला कोई चीज नहीं है यहाँ पे। जब कुछ प्रेजेंट रहने वाला यहाँ पे है ही नहीं है तो सब क्या हुआ? सब आ रहा है, जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है। हम देखें कि उस एक संसार का पर्दा है जिसके ऊपर ये सब छाया की तरह चल रहे हैं, और हम सब अगर उसको देख करके महसूस करेंगे कि ये सब इसी तरीके से आ रहे हैं, जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो हम अपने आप को उससे बचा पाएँगे। समझ रहे हैं? ये कैसे आएगा? इसी का नाम है ज्ञाता दृष्टा बनना। जो ज्ञाता दृष्टा होता है वह परछाइयों से जुड़ करके न रोता है न हंसता है, वह सिर्फ ज्ञाता और दृष्टा बनकर के उन परछाइयों को परछाई की तरह ही जानता है और देखता है। समझ में आ रहा है? रोना, हंसना, ये सब कब होता है? जब हम परछाइयों से अपने आप को जोड़ लेते हैं।